मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शनिवार को लखनऊ के लोकभवन सभागार में नवचयनित प्रधानाचार्यों को नियुक्ति पत्र वितरित किया। बता दें कि ये नियुक्ति पत्र वितरण समारोह निष्पक्ष और पारदर्शी भर्ती प्रक्रिया के तहत किया गया है, जिसमें 219 प्रधानाचार्यों के पदों पर uttar pradesh लोक सेवा आयोग द्वारा चयन किया गया है। मुख्यमंत्री योगी ने 219 प्रधानाचार्यों को नियुक्ति पत्र बांटने के बाद अपने संबोधन में कहा कि वे विद्यालयों को रचनात्मक गतिविधियों का केंद्र बनाएं, अतिरिक्त समय में प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारियां भी करवाएं, शिक्षा क्षेत्र में भविष्य की तमाम संभावनाओं को आगे बढ़ाने में सहयोग करना होगा। उन्होंने आगे कहा कि uttar pradesh सरकार रोजगार के अवसरों में बड़ी वृद्धि कर रही है। 6 लाख लोगों को सरकारी नौकरी दी गई, जबकि आध्यात्मिक पर्यटन में भी 10 गुना से ज्यादा की वृद्धि हुई है। पहले जहां 1.5 करोड़ पर्यटक आते थे, आज उनकी संख्या बढ़कर 30 करोड़ प्रतिवर्ष हो चुकी है। ये भी रोजगार के अवसरों में काफी वृद्धि कर रहा है।
एक तरफ बड़े पैमाने पे लोग निवेश कर रहे हैं, लगभग 38 लाख करोड़ रुपए के निवेश के प्रस्ताव अकेले इसी वर्ष 2023 में uttar pradesh को प्राप्त हुए हैं। हमारे जो स्पिरिचुअल टूरिज्म है, इसमें भारी बढ़ोतरी हुई। हम लोग जब 17 में आए थे तो बामुश्किल 1.5 से 2 करोड़ 3 करोड़ तक श्रद्धालु विभिन्न स्थलों पर आकर के दर्शन करते थे या पर्यटक आते थे। आज ये संख्या बढ़ करके एक वर्ष में 30 करोड़ हो चुकी है uttar pradesh में। पिछले 6 वर्ष के अंदर लगभग 6 लाख सरकारी नियुक्तियां हम लोगों ने प्रदेश से दी हैं, जिसमें से 1,64,000 तो केवल शिक्षकों की है। बेसिक और माध्यमिक शिक्षा में शिक्षकों की 1,64,000 से अधिक भर्तियां हुई हैं। हम कह सकते हैं कि इसमें जो पिछले 6 वर्ष के अंदर सुधार हुआ, उसमें से गत वर्ष माध्यमिक शिक्षा परिषद के द्वारा संपन्न हुई हाई स्कूल और इंटरमीडिएट बोर्ड की परीक्षा एक नजीर भी बनी।
बता दें कि CM yogi ने यूपी के अलग अलग जिलों के चयनित प्रधानाचार्यों को नियुक्ति पत्र देते हुए बधाई भी दी और आगे की बड़ी जिम्मेदारियों से अवगत कराया। तो वहीं इस अवसर पर uttar pradesh सरकार में माध्यमिक शिक्षा राज्य मंत्री गुलाब देवी, मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्र और उनके साथ अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी कार्यक्रम में मौजूद रहे। तो फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। देश, प्रदेश और दुनिया की तमाम खबरों से लगातार रहने के लिए अपडेट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल इंडिया पब्लिक खबर और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूलें।